हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? सब बढ़िया? जानते हो आप लोग मुझे? जानते हो? अच्छे से जानते हो? बहुत बढ़िया। हाँ जी, अरे अच्छा Dear Sir पहचानते हो, बहुत अच्छी बात है। तो आप लोग पढ़े हो हमसे, कभी ना कभी तो पढ़े ही हो। अच्छा, कौन सी क्लास में आप सब? ट्वेल्थ क्लास में हो? बहुत बड़ी बात है भाई, लग तो नहीं रहे ट्वेल्थ क्लास वाले, छोटे छोटे बच्चे हैं यहाँ तो। मुझे तो तुम भी नहीं लग रहे, कुछ दिनों के मेहमान हो आप। अरे मतलब स्कूल में कुछ दिनों के मेहमान। आपके सामने इसलिए आया हूं कि अगर कोई बच्चा, पता है ये जो हंस रहे हैं ना बच्चे, ये हंसते हुए चेहरे पे मत जाना। इन हंसते हुए चेहरों के पीछे बहुत डर छिपा हुआ है, बहुत दर्द है। वो क्या है पता है कि पूरे साल तो पढ़ नहीं पाए, अब टेंशन हो रही है तो हम मजाक में उड़ा देते हैं, पास तो हो ही जाएंगे जैसे तैसे। हम हंसना शुरू कर, करते हैं, हम मजाक उड़ाना शुरू करते हैं, हम कहते हैं चल जब प्रिपरेशन करी ही नहीं थी, तैयारी करी नहीं तो और छोड़ ही दो, बस अब तो छोड़ ही दो, अब कुछ नहीं हो सकता। ऐसा फील आता है ना, चाहे तुम मुंह से ना कहो लेकिन दिल में तो है कि यार वो पढ़ने वाला है तो टॉपर है, ये तो टॉपर ही रहेगा, ये टॉपर है, इस पर टैग लग गया, ऐसा हम सोचने लगते हैं। पता है क्यों सोचते हैं? क्योंकि हम अपने आप को उस कंपैरिजन से ही निकाल देते हैं। हम कहते हैं हम तो इस रेस में ही नहीं दौड़ रहे, अगर हम हार भी गए तो क्या, हम तो दौड़ ही नहीं रहे। जबकि सच्चाई है कि जितने लोग यहाँ बैठे हैं वो सब रेस का हिस्सा है। ये मत सोचो कि उस पर टैग लग गया कि वो नहीं पढ़ेगा, या इस पर टैग लग गया नहीं पढ़ती बच्ची तो वो पढ़ता नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। लाइफ में जो पढ़ रहा होगा, अच्छा कर रहा होगा, वो ही आगे जाएगा और आपके ऊपर टैग लगना ही है कि हाँ इसने नहीं किया। तो अगर किसी को अभी डर लग रहा है कि मैं कैसे तैयार करूं, मैं उम्मीद ही खत्म है, फेल होने का मतलब ये थोड़ी कि तुम्हारे तीस परसेंट नंबर आ जाएंगे और जो फेल हो जाओगे, ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पास तो तैंतीस वाला हो ही जाता है, चौंतीस वाला हो ही जाता है, लेकिन ये मान के चलो ट्वेल्थ के बाद तुम्हारी पढ़ाई खत्म। ट्वेल्थ में कितने आ जाएंगे? कितने? सिक्सटी थ्री। तुम्हें मालूम है सिक्सटी थ्री पे तुम्हारा किसी रेगुलर कॉलेज में एडमिशन नहीं हो पाएगा, मालूम है? ओपन से कर लेंगे, ओपन से कर लेंगे, लेकिन एक चीज याद रखना, ओपन से करने के बाद कोई पढ़ाई कंटिन्यू आप ज्यादा कर नहीं पाते हो। ट्वेल्थ करने वाला बच्चा और ओपन से ग्रेजुएशन करने वाला बच्चा ऑलमोस्ट बराबर ही रहता है। ये मैं आपको रियलिटी बता रहा हूं, आप किसी से भी पूछ लेना। अपने किसी बड़े बहन भाई से बात करते हो आप जो पढ़ा लिखा हो, उससे पूछना, बात किया करो, उससे पूछना कि आपने ओपन से पढ़ाई करी थी या रेगुलर कॉलेज से करी थी या आपने कोई कोर्स किया था। ठीक है, ओपन से पढ़ाई करता नहीं है कोई, करनी पड़ती है क्योंकि एडमिशन नहीं मिलता।
जितने भी ये कूल बन के बच्चे घूमते हैं, अरे कॉलेज जाओ यार, वहां जाके कूल बन के दिखाओ, वहां पे अच्छे अच्छे कपड़े पहन लेना, क्या दिक्कत है। यहाँ पे कलरफुल कपड़े पहनते हो आप लोग, बड़े अच्छे से बन के आते हो, वहां बनना, वहां असली मजा आएगा आपको। वहां पे जो करना है अपना करना, पढ़ाई लेकिन वहां के लिए तुम्हें करनी पड़ेगी। कॉलेज जाओगे ही नहीं, कैसे नहीं जा पाओगे? क्योंकि नंबर नहीं आ पाएंगे। तो हमें करना क्या है, मैं आपको डिमोरलाइज थोड़ी करना आया हूं, मैं आपको सिर्फ सच बताना आया हूं कि रियलिटी में जियो। रियलिटी क्या है कि अगर आपको डर लग रहा है या आपने मान लिया मेरा कुछ नहीं होने वाला, सिक्सटी फाइव ही आएंगे, भाई क्यों सिक्सटी फाइव ही क्यों आएंगे? अभी कितने महीने हैं बोर्ड्स एग्जाम में? दो मान लो, दो मान लो, मोटा मोटा दो महीने मान लो। दो महीने में जैसे मैंने आपसे कहा कि if you fail to plan you plan to fail. अभी मेरे से बात कर लो तो ज्यादा अच्छा है। यार इतना भी बुरा नहीं हूं मैं। मैंने आप लोगों से सवाल किया कि आपकी क्लास का सबसे इंटेलिजेंट बच्चा कौन सा है, किसी ने नहीं कहा मैं हूं सबसे इंटेलिजेंट, कहा ही नहीं। तुम क्यों नहीं हो? तुम्हारा दिमाग कम है, क्या प्रॉब्लम हो गई? क्या सुन नहीं पाते, समझ नहीं पाते? नहीं, बीइंग वेरी ऑनेस्ट भाई, दिमाग तो तुम्हारे अंदर भी है, वो इंटेलिजेंट का टैग क्यों लगा है? वो तुमसे पढ़ता ज्यादा है बस, वो सुनता ज्यादा है, यही तो फर्क है, या और कोई फर्क है? अगर तुम पढ़ने सुनने पे आ जाओ तो तुमसे ज्यादा इंटेलिजेंट है ना कोई? नहीं लगता ना कोई है? अरे मैं मैं तो तुम्हारे साथ ट्वेल्थ में हूं क्या? नहीं, मैं इतना डफर थोड़ी हूं कि मैं दस साल से ट्वेल्थ कर रहा हूं। नहीं, मैं तो पास होके निकल गया, मैं मुझे तो छोड़ ही दो, हम तो बुड्ढे हो गए, अब तो तुम्हारी बात है। अच्छा, प्राइवेट स्कूल के ट्वेल्थ क्लास के बच्चे आप जैसे
No sir.
नहीं है ना? ऐसा क्यों? क्या फर्क है आप में और उनमें? दिमाग कम है आपका, आपका दिमाग में कम है, वो ज्यादा दिमाग वाले हैं, ऐसा है? फीस ज्यादा नहीं, फीस से फर्क नहीं पड़ता, फीस से फर्क नहीं पड़ता है।
No sir.
मैं इस स्कूल से पढ़ के गया हूं भाई, Fees से क्या होता है?
Ji sir.
क्या फर्क है? क्या फर्क है? पता है किस चीज का फर्क है? उन्हें पता है, they know their goal, they know what they are doing, they know what they will do, that's the difference. बस फर्क पता है क्या है? आप ज्यादा हंसते हो, वो ज्यादा पढ़ता है, आप ज्यादा बोलते हो, वो ज्यादा सुनता है। सिर्फ फर्क इतना ही होता है, इससे ज्यादा का नहीं है। किसी ने गारंटी दी है कि आपको यहाँ के, के आपके टीचर ने बोला आप हंड्रेड परसेंट पास हो? जाके मैं अभी देख रहा था, बोर्ड पे लगे हुए थे आ, क्या कहते हैं आपके पासिंग परसेंटेज, तो ट्वेल्थ क्लास का मैंने देखा कि सिक्सटी सेवेंटी परसेंट भी रिजल्ट आया टेंथ और ट्वेल्थ का, यानी फोर्टी परसेंट बच्चे फेल। हो सकता है ना तुम फेल हो जाओ, फिर क्या करोगे? पता है, एक बात बताऊं, आज जो तुम्हारे बराबर में बैठ के हंस रहा है ना, ये तुमसे दस साल मिलेगा भी, मैं सच्चाई बता रहा हूं। तुम इसकी शक्ल देखने को तरस जाओगे, वो ले जाएगा कॉलेज में एडमिशन, वो कहेगा यार मेरा फ्रेंड सर्कल चेंज हो गया, और तुम कहोगे यार मैं मैं यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं आरी चला रहा हूँ, है ना। मतलब आप कुछ छोटा मोटा काम करोगे फिर क्या फायदा। सो, बच्चों अपने टारगेट बड़े रखो, अपने जो थॉट प्रोसेस है एकदम क्लियर रखो। पहले तो अपना गोल तैयार रखो ट्वेल्थ क्लास में कि भाई मुझे कितने परसेंट मेरे को ट्राई करने हैं। सबसे पहला गोल तो होना चाहिए, क्योंकि आर्ट्स स्ट्रीम के आप लोगों, मुझे आफ्टर ट्वेल्थ रेगुलर कॉलेज में एडमिशन लेना है। मैं आपसे बता रहा हूं, आप में से फिफ्टी परसेंट बच्चे एस एल चले जाने की सोच रहे हैं, और नहीं भी सोच रहे तो भी जाओगे, लेकिन कुछ नहीं है। वो सिर्फ एक होता है ना रिश्ता कराने के लिए, शादी में दिखाने, लड़के ने ग्रेजुएशन कर रखी है, वहां तक के लिए ठीक होता है बस, उससे कोई करियर नहीं बनता है। ठीक है, तो बच्चा लोग सबसे पहले तो प्लान करो कि सी यू ई टी देना ही देना है और उसकी तैयारी करनी ही करनी है। उसके लिए कोचिंग करना चाहो तो करो, वरना ऑनलाइन सब कुछ वहां पे रखा हुआ है। सो टेंशन मत लो, लेकिन शुरुआत आपको ही करनी है, ये याद रखना। लास्ट एक बार once again I am gonna say one thing to you, कोई इंटेलिजेंट नहीं है, कोई फेलियर नहीं है। किसी को अगर ऐसा लगता है, चाहे वो कोई भी हो, वो गलत लगता है।
सर अगर मैं सिलेक्ट कर लूंगा कि I have a plan B, but मेरा माइंड डाइवर्ट नहीं हो जाएगा कि यार मेरे पास प्लान बी है, मैं इसमें क्या करूँ?
हाँ ओके, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है कि प्लान ए बी बनाने से ना माइंड डाइवर्ट होता है, लेकिन पता है क्या करना होता है हमें? हमें फर्स्टली ना माइंड में ये रखना है कि मेरा प्लान ए सी यू ई टी है, प्लान बी के बारे में ना ज्यादा रिसर्च करनी है ना ज्यादा सोचना है, बस पता होना चाहिए कि अगर ये नहीं तो ये।
जी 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 जी
उसकी प्रिपरेशन करने को नहीं कह रहा मैं आपसे, प्रिपरेशन आप प्लान ए की करोगे, अपना फुल एफर्ट उसी पे लगाओगे, बट आपके मन में होना जरूर चाहिए कि कल को अगर मेरा वो नहीं हो पाया तो मेरे पास क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं।
जी।
तो अवेलेबल ऑप्शंस आपके पास होने चाहिए, जरूरी नहीं उनको एक्सरसाइज करना है। ये टॉपर है, इस पे टैग लग गया, ऐसा हम सोचने लगते हैं। पता क्यों सोचते हैं? क्योंकि हम अपने आप को उस कंपैरिजन से ही निकाल देते हैं। हम कहते हैं हम तो इस रेस में ही नहीं दौड़ रहे, अगर हम हार भी गए तो क्या, हम तो दौड़ ही नहीं रहे। जबकि सच्चाई है कि जितने लोग यहां बैठे हैं वो सब रेस का हिस्सा है। ये मत सोचो कि उस पर टैग लग गया कि वो नहीं पढ़ेगा, या इस पर टैग लग गया नहीं पढ़ती बच्ची तो वो पढ़ता नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। लाइफ में जो पढ़ रहा होगा, अच्छा कर रहा होगा, वो ही आगे जाएगा, और आपके ऊपर टैग लगना ही है कि हाँ इसने नहीं किया। तो अगर किसी को अभी डर लग रहा है कि मैं कैसे तैयार करूं, मैं उम्मीद ही खत्म है, बिल्कुल उम्मीद ही छोड़ रखी है कि कुछ नहीं हो सकता हमारा, हंसो मजाक करो कुछ भी करो, लेकिन ये माना तुमने भी दो हज़ार तेईस में ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में क्लास ट्वेल्थ यहां से पास की थी, मानते हो इस बात को? If you fail to plan, you plan to fail. इसका मतलब समझते हो कि अगर आप प्लानिंग नहीं कर पा रहे हो ना, तो आप फेल होने की प्लानिंग कर रहे हो। फेल होने का मतलब ये थोड़ी कि तुम्हारे तीस परसेंट नंबर आ जाएंगे और जो फेल हो जाओगे, ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पास तो तैंतीस वाला हो ही जाता है, चौंतीस वाला हो ही जाता है, लेकिन ये मान के चलो ट्वेल्थ के बाद तुम्हारी पढ़ाई खत्म, कुछ नहीं हो सकता फिर। क्यों क्यों नहीं हो रहा कुछ? क्योंकि हमारी कोई प्लानिंग नहीं है। स्मार्ट, एक स्मार्ट स्टूडेंट पता है क्या करता है? साल भर नहीं भी पढ़ पाता, लेकिन दो महीने भी अगर वो पढ़ लेता है ना, इस तरह से पढ़ लेता है कि एक स्ट्रेटेजी के साथ, तो बहुत अच्छा परफॉर्म करता है। रियलिस्टिक प्लान बनाओ। रियलिस्टिक प्लान समझते हो? जितने अचीव कर पाओ, जितने अचीव कर पाओ। पहले सोचो कि कम से कम तो मेरे को, मेरे नाइन्थ में सिक्सटी थे तो मेरे अंदर पोटेंशियल है कि मैं बीस परसेंट तो बढ़ा ही सकता हूँ, एटी तो मैं ला ही सकता हूँ, है ना। ये नहीं कि हंड्रेड में से हंड्रेड परसेंट ले आऊंगा, मैं तो मैं तो नाइनटी एट लाने वाला हूँ, अरे ऐसे थोड़ी हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले प्लान करो प्री बोर्ड में, किस प्री बोर्ड के मेरे को मार्क्स देखने कितना आएंगे मेरे। प्री बोर्ड की प्रिपरेशन करी, नाइन्थ में सिक्सटी थे, टेंथ में प्री बोर्ड में कम से कम सेवेंटी फाइव लाऊंगा मैं। आ गए सेवेंटी फाइव नहीं आया, चलो सेवेंटी टू आ गए, सेवेंटी आ गए, तो एक एक क्या आएगा, confidence आएगा, यार हाँ मैं कर सकता हूं। और उसके बाद फिर किस चीज की प्लानिंग करोगे, फाइनल्स की, कि अब सेवेंटी टू तो आए हुए थे, अब मैं जा सकता हूं नाइंटी के अराउंड, ठीक है। सबसे पहले काम क्या करना है, चाहे english हो या जितने भी आपके सब्जेक्ट्स हैं उनका सिलेबस पता करो। सिलेबस पता करने के बाद प्लानिंग शुरू करो। प्लानिंग कैसे करोगे कि मैं कितने मार्क्स ला सकता हूं, दो महीने में कितनी प्रिपरेशन कर सकता हूं। जैसे ये बच्चा है डरा हुआ सहमा हुआ है, बेटा सबसे पहले टारगेट करो कि मैं कम से कम पासिंग मार्क्स पकड़ूं, पासिंग मार्क्स के बाद फिर सिक्सटी सेवेंटी तक का मेरे को ट्राई मारना है। मारोगे ऐसे ट्राई, ठीक है, ऐसे प्लानिंग होगी। और उसमें भी चैप्टर्स कौन से हैं मेरे, क्या सिलेबस है, और उन चैप्टर्स में से भी सबसे ज्यादा वेटेज किसका है वो देखना है, और उनमें जो जो आपको आसान लगे सबसे आसान सब्जेक्ट से स्टार्ट करना है। कर पाओगे? ऐसे कितने बच्चे जिनको पढ़ने से शुरुआत ही नहीं कर पा रहे, डर लग रहा है, कोई है? प्लीज माइक देना किसी पीछे देना। हाँ ये, हाँ आप, हाँ बिल्कुल शुरू ही नहीं कर पा रहे, ऐसा भी है?
जी। हाँ सर, हुआ है, पहले भी हुआ है सर।
हाँ
डर लग रहा है सर।
डर लग रहा है, बिल्कुल शुरू नहीं हो पा रहा। ऐसा बहुत होगा आपके साथ कि आप बहुत डर रहे होगे, शुरू ही नहीं कर पा रहे होगे। उसका सोल्यूशन पता है क्या है? सबसे इजी टॉपिक उठाओ, जो सबसे इजी आपको लग रहा है उससे पढ़ना शुरू कर दो, ये डर आपका खत्म हो जाएगा। बाकी टेंथ क्लास की लाइव रिवीजन हमारे चैनल पे होगी, तो परेशान मत होना। आपके टीचर्स भी बहुत सपोर्टिव है, इनसे बात करो, हर सब्जेक्ट टीचर से बात करो। ऐसा नहीं कि ये इंटेलिजेंट है वो फेलियर है, वो बात ही नहीं करेगा, ऐसा कुछ नहीं होता। टीचर्स के लिए सब बच्चे बराबर होते हैं। आप जाओगे, अपना इंटरेस्ट दिखाओगे, तभी वो लोगों को भी पता चलेगा कि आप लोगों को इंटरेस्ट आ रहा है। तो ये झिझक खत्म करनी है, टीचर से बात करो, जो भी प्रॉब्लम फेस करो वो करो, उनसे बताओ, वो आपको रिजॉल्व करेंगे आपका प्रॉब्लम। साथ ही मैं तो आपको हमारे चैनल पे लाइव रिवीजन कराऊंगा, टेंथ का भी हो, मैथ्स का भी होगा, english का भी होगा, तो उसकी टेंशन मत लेना, ठीक है। और आपकी प्रॉब्लम सुनी जो भी सुन सकता था। वंस अगेन बहुत प्यारे बच्चे आप लोग, thanks for support and cooperation. अरे वो तो यार अच्छा हूं तभी तो यहाँ आया हूं।
Yes sir.
Thanks a lot, bye.